जब कुम्भकर्ण छह महीने सोता था तो उसकी पत्नी क्या करती थी? एक बार की बात है, भगवान श्री कृष्ण और देवी सत्यभामा अपने महल में विश्राम भवन में आराम कर रहे थे और रामायण के कुछ प्रमुख पात्रों के बारे में बातचीत कर रहे थे। बातचीत करते करते देवी सत्यभामा के मन में एक प्रश्न आया। देवी सत्यभामा कहती है, हे स्वामी, मेरे मन में एक प्रश्न है, आपकी आज्ञा हो तो मैं आपसे प्रश्न पूछना चाहती हूँ। तो श्री कृष्ण भगवान ने कहा, देवी सत्यभामा, तुम निसंकोच पूछो, मैं तुम्हारे हर प्रश्न के रहस्य बताने के लिए तैयार हूँ। तो देवी सत्यभामा कहती है, हे दया के सागर, कुम्भकर्ण के छह महीने सोने के बाद उसकी पत्नी का क्या होता है? तो भगवान श्री कृष्ण बोले, हे देवी सत्यभामा, तुम्हारे इस प्रश्न से समस्त नारी जाति का कल्याण होगा। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे सत्यभामा, मैं तुमको एक कथा सुनाता हूँ। उस कथा में तुम्हें यह पता चल जाएगा कि कुम्भकर्ण के सोने के बाद उसकी पत्नी क्या करती थी। हे देवी, इस कथा को जो भी स्त्री सुनती है वह सदा सुहागन रहती है और हर पुरुष के जीवन में पत्नी का वियोग नहीं होता है। तो देवी सत्यभामा कहती है, हे स्वामी, मैं इस कथा को जरूर सुनूँगी, कृपया आप इस कथा को सुनाना प्रारंभ करें। तो भगवान श्री कृष्ण कथा सुनाना प्रारंभ करते हैं। रामायण का एक मुख्य पात्र था कुम्भकर्ण, जो कि लंकापति रावण का छोटा भाई था। रावण का यह भाई इतना भयंकर था कि एक दिन में अनेक जीव जंतुओं का भोजन अकेले ही खा जाता था। उसके बाद भी कुम्भकर्ण के पेट में चूहा नहीं हाथी दौड़ते रहते थे। भूख शांत न होने पर कुम्भकर्ण अपनी प्रजा को ही खा जाता था। ब्रह्मदेव भी कुम्भकर्ण की शक्ति से दुखी थे, क्योंकि ब्रह्मदेव को पता था कि कुम्भकर्ण आज नहीं तो कल भूख से संसार में हाहाकार मचा देगा। एक दिन रावण, कुम्भकर्ण और विभीषण तीनों भाइयों ने मिलकर ब्रह्मा जी की तपस्या प्रारंभ की। काफी दिन तक घोर तपस्या करते रहे, फिर ब्रह्मा जी उनके सामने प्रकट हुए। ब्रह्मदेव ने तीनों भाइयों से वरदान मांगने को कहा तो रावण ने अमृत्व का वरदान मांगा, लेकिन यह वरदान देने से ब्रह्मदेवता ने मना कर दिया और कहा कि तुम्हारा जीवन तुम्हारी नाभि में स्थित रहेगा, जिससे शत्रु आसानी से तुम्हारा वध नहीं कर पाएंगे। वहीं जब बड़ी विभीषण की बारी आई तो उन्होंने संपूर्ण जीवन में विष्णु भक्ति मांगी। कुम्भकर्ण ने इंद्रासन पाने की इच्छा से यह घोर तपस्या की थी।
जिससे इंद्रदेव भी काफ़ी चिंतित थे। इंद्रदेव अपने इस चिंता के निवारण के लिए देवी सरस्वती के पास पहुँचे और उनसे विनती की कि आप कुंभकर्ण की मति फेर दीजिए, जिससे वह इंद्रासन ना मांगे। इंद्रदेव की व्यथा सुनकर देवी सरस्वती कुंभकर्ण की जीभ पर बैठ गई और जब ब्रह्मा जी ने कुंभकर्ण से वर मांगने को कहा, तब कुंभकर्ण ने इंद्रासन की जगह पर निंद्रासन मांग लिया। इतना कहते ही ब्रह्मदेव ने तथास्तु कह दिया। लेकिन रावण और विभीषण ने विनती करके ब्रह्मदेव से कहा, यदि यह आजीवन सोता रहेगा तो संसार का सुख कब देखेगा? यह सुनकर ब्रह्मदेव ने छह माह के बाद एक दिन कुंभकर्ण को जागने की आशीर्वाद दे दिया और अगले छह महीने तक सोने को कह दिया। सोते रहने के वरदान के साथ साथ ब्रह्मदेव ने यह चेतावनी भी दी थी कि यदि कोई समय से पूर्व कुंभकर्ण को जगाएगा तो वह दिन कुंभकर्ण का अंतिम दिन होगा। इतना कहकर ब्रह्मदेव अंतर्ध्यान हो गए। ब्रह्मा जी के वरदान के अनुसार कुंभकर्ण छह महीने सोता था, फिर एक दिन जागता था और फिर छह महीने सोता था। इस वरदान के बाद कुंभकर्ण सो गया तो छह महीने बाद उठा तो पूरी लंका में हाहाकार मच गया, क्योंकि उसका शरीर एक विशाल पर्वत की तरह था और उठते ही उसे भूख लगी। सबसे पहले उसने लंका में खाना ढूंढना शुरू किया। उसने लंका की वाटिका से फल तोड़कर खा लिए। सभी फल खाने के बाद भी उसका पेट नहीं भरा तो उसने लंका से बाहर जाकर लोगों को खाना शुरू किया। कुंभकर्ण का शरीर बहुत बड़ा था। वह आदमियों को अपनी एक उंगली से उठा लेता था और उठाकर अपने मुँह में चबा लेता था। फिर रावण ने मंदोदरी से विवाह किया तो उसके बाद रावण ने बाली से अपने भाई कुंभकर्ण के लिए उसकी कन्या ब्रजबाला का हाथ मांगा। ब्रजबाला बाली की पुत्री थी और बाली विरेचन का बेटा था। वामन अवतार में जब भगवान विष्णु ने बाली से तीन पग धरती मांगी थी तो उस समय ब्रजबाला वहाँ थी और इन सबको देखने के बाद ब्रजबाला एक शक्तिशाली कन्या बन गई थी। उसे हथियार बनाने की अच्छी समझ थी। रावण के बोलने में कुंभकर्ण और ब्रजबाला का विवाह हो गया। वज्रबाला कुंभकर्ण के साथ लंका आ गई और लंका में बड़े बड़े अस्त्र शस्त्र बना रही थी। कुछ समय के बाद वज्रबाला और कुंभकर्ण के दो बच्चे हुए, जिनके नाम कुंभ और निकुंभ थे। इसके अलावा कुंभकर्ण ने दो विवाह और किए थे और यह दोनों विवाह उसने अपनी मर्ज़ी से किए थे।
कुम्भकर्ण की दूसरी पत्नी का नाम करकटी था। करकटी एक राक्षस पुत्री थी, जो सह्याद्री की राजकुमारी थी, जिस पर कुम्भकर्ण मोहित हो गया था और बाद में कुम्भकर्ण ने करकटी से विवाह कर लिया था। करकटी से कुम्भकर्ण के पुत्र भीमसूर का जन्म हुआ, जो कि एक क्रूर राक्षस था। करकटी कुम्भकर्ण के साथ लंका में नहीं रहती थी, वह पर्वत में रहती थी और अंत तक वहीं रही। कुम्भकर्ण का तीसरा विवाह कुतुबपुर के महोदर नामक राजा की बेटी तरपमाला से हुआ था, जो बाद में लंका में ही रह रही थी। कुम्भकर्ण की पहली पत्नी वज्रबाला को रावण ने लंका की शस्त्र बनाने वाली सेना का नायक बना दिया था, क्योंकि उसे शस्त्रों के बारे में बहुत ज्ञान था। इसलिए वह अपने सेना के साथ शस्त्र बना रही थी और कुम्भकर्ण की तीसरी पत्नी तरपमाला उसके लिए छह महीने तक भोजन बनाती थी, ताकि जब कुम्भकर्ण उठे तो वह भोजन के खाकर अपनी भूख मिटा ले। रावण और कुम्भकर्ण शुरू से राक्षस नहीं थे, एक श्राप के कारण वह राक्षस बन गए थे। धर्म ग्रंथों के अनुसार भगवान श्री विष्णु के दरबार में जय और विजय नाम के दो द्वारपाल थे। एक बार चार मुनि भगवान श्री विष्णु के दर्शन करने आए थे। उन, उस समय जय और विजय नाम के श्री विष्णु के दो पहरेदार थे। उस, उन्होंने हँसी उड़ाते हुए उन्हें रोकने का प्रयास किया। इससे चारों मुनि बहुत गुस्से में आकर श्राप देते हुए बोले कि तुम्हारे कर्म तो असुरों जैसे है, इसलिए तुम इसी क्षण असुर हो जाओ, यहाँ तुम्हारा कोई काम नहीं। इस पर जय और विजय को अपनी गलती का एहसास हुआ और उन्होंने उन ऋषियों से क्षमा मांगी। इस पर उन ऋषियों ने कहा, हम श्राप तो वापस नहीं ले सकते, परंतु इतना हो जाएगा कि तुम्हें हमेशा के लिए नहीं बल्कि तीन जन्मों के लिए असुर योनि में रहना पड़ेगा और तीनों ही जन्मों में तुम्हें मुक्त करने के लिए स्वयं भगवान विष्णु आएंगे। उसके बाद तुम फिर इस पद को प्राप्त कर लोगे। त्रेता युग के समय रामायण में भी कुम्भकर्ण के पूर्व जन्म का उल्लेख है। असल में एक ऋषि के श्राप के कारण कुम्भकर्ण जंगल में भटक रहा था। इस समय वहां पर भगवान विष्णु पहुंचकर बोले कि तुम मुझे मत ढूंढो, जब समय आएगा तो मैं तुम्हारे पास खुद ही आ जाऊंगा। इसके बाद विष्णु जी ने श्री राम का अवतार लिया और अयोध्या नगरी को धन्य किया। कुम्भकर्ण के बारे में बताया जाता है कि वह दूरदर्शी था और उसे पहले से ही पता था कि श्री राम कब लंका में आकर मेरा उद्धार करेंगे।
परंतु पहले उसने अपने भाई होने का धर्म निभाया। असल में जब श्री राम ने माता सीता के लिए लंका पर चढ़ाई की और लंका की सेवा से युद्ध करने जा रहे थे तो यह सब देखकर रावण ने अपने भाई कुंभकर्ण को जगाया था। बहुत मुश्किल से कुंभकर्ण के जागने के बाद रावण ने पूरी बात कुंभकर्ण को बताई। तो कुंभकर्ण ने रावण को समझाते हुए कहा, हे भ्राता, आपके पास पाँच कन्याओं में पूजित संसार की सबसे सुंदर कन्या मंदोदरी है, जो आपकी धर्म पत्नी है और मेरी माता समान भाभी है। इसके बाद भी आप जंगल में भटकते हुए एक स्त्री का हरण करके अपने राज्य में ले आए और उसे भी अपनी पत्नी बनाना चाहते हो। अभी भी वक्त है, आप प्रभु श्री राम से माफ़ी मांग लीजिए, उनकी शरण में चले जाइए, वह मर्यादा पुरुषोत्तम है, आपको क्षमा कर देंगे। इस पर रावण को कुंभकर्ण पर क्रोध आया और क्रोधपूर्वक कुंभकर्ण से बोला कि तुम्हें युद्ध नहीं करना है तो मत करो, परंतु मुझे ज्ञान मत दो। तो कुंभकर्ण कहने लगा, भैया मैं तो आपको समझा रहा था क्योंकि इसी में लंका की भलाई है, परंतु आप नहीं चाहते हो तो मैं अपने छोटे भाई होने का धर्म निभाऊंगा और श्री राम से युद्ध करूंगा। इतना कहकर कुंभकर्ण रणभूमि की ओर चल पड़ा। जब कुंभकर्ण रणभूमि की तरफ जा रहा था तो ऐसा लग रहा था जैसे बड़ा पर्वत जा रहा हो। कुंभकर्ण ने रणभूमि में पहुंचकर वानर सेना में हाहाकार मचा दिया। उसने भगवान श्री राम की सेना को तितिर बितिर कर दिया और न जाने कितने ही बंदरों को मार दिया था। यह सब देखकर श्री राम ने कहा कि कुंभकर्ण अब नहीं मानेगा। तब श्री राम ने धनुष पर बाण चढ़ाया और कुंभकर्ण को मारकर यमलोक पठाया। कुंभकर्ण के मरने के बाद रावण दुखी हो गया था क्योंकि उसने अपने भाई को खोया था। परंतु रावण से ज्यादा दुखी कुंभकर्ण की पत्नियां वज, वज्रबाला और तरितमाला थी और वह सती हो गई क्योंकि वज्रबाला और तरितमाला दोनों ने श्री राम से प्रार्थना की कि उन्हें भी उस असुर योनि से मुक्ति मिल जाए और श्री राम जी ने बाद में ऐसा ही किया। तब भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि हे देवी सत्यभामा, कुंभकर्ण के साथ साथ उनकी पत्नियों को भी मुक्ति मिल गई और इसी के साथ हमारी आज की कहानी संपन्न हुई। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।